राधे राधे दोस्तों दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में तुलसी की मंजरी के कुछ उपाय बताएँगे। तुलसी हमारी माता है, तुलसी लक्ष्मी का रूप है, जिसको हम लोग पूजते हैं। तो इसके जो उपाय हैं, मैं तो आपसे ये नहीं कहूँगी कि आप एकदम से धनवान हो जाएँगे, एकदम से करोड़पति बन जाए, लेकिन हाँ आप इस मंजरी के जो उपाय करेंगे धीरे धीरे आपको असर देखने को मिलेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर से कीजिएगा। तुलसी की मंजरी बना सकती है आपको करोड़पति, अरबपति। तुलसी के पौधे पर जब मंजरी आने लगे तो इसे बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। कहते हैं कि तुलसी पर मंजरी आने लगे तो समझो माँ लक्ष्मी आप पर मेहरबान होने वाली हैं। आज हम आपको इस मंजरी के कुछ खास उपाय बताने वाले हैं। उन उपायों से माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा हम सब पर बनी रहेगी। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को विशेष महत्व दिया गया है। हर घर के आँगन में तुलसी का पौधा होता है। हिंदू धर्म के अनुसार प्रतिदिन जल चढ़ाकर और सुबह शाम दीपक जलाकर तुलसी की पूजा की जाती है। तुलसी में धन की देवी लक्ष्मी का वास होता है। धर्मशास्त्रों में तुलसी के बिना पूजा पाठ और श्राद्ध कर्म पूरे नहीं माने जाते हैं। तुलसी के पौधे को महत्व देने के साथ साथ तुलसी मंजरी को भी उतना ही महत्वपूर्ण माना जाता है। तुलसी की मंजरी से जुड़े कुछ उपाय कर लिए जाएँ तो धन संबंधी परेशानियाँ दूर होती हैं। साथ ही व्यक्ति की तिजोरी कभी खाली नहीं होती। अगर आपके घर में रुपए पैसे को लेकर तनाव बढ़ रहा है, अच्छी खासी कमाई होने के बाद भी सुख शांति नहीं है और रोज़ाना झगड़े होते हैं तो तुलसी की मंजरी के उपाय आपकी समस्या को कम कर सकते हैं। तुलसी को धन की देवी माँ लक्ष्मी का ही रूप माना जाता है। तुलसी के पेड़ पर हरी मंजरी का आना बहुत ही शुभ माना जाता है। तुलसी की मंजरी के कुछ उपाय करके आप लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, लेकिन इससे, उससे पहले आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे। तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी ज़रूर से लिखें। पहला है, यदि कोई व्यक्ति अपनी तिजोरी में तुलसी मंजरी को लाल कपड़े में बांध कर रखता है तो उसे कभी भी धन की कमी नहीं होती। साथ ही यदि अगर आप कोई आर्थिक समस्याओं की सामना कर रहे नहीं करना चाहते हैं तो अपने पर्स में तुलसी की मंजरी को ज़रूर से रखें।
दूसरा है, यदि आपको लग रहा है कि आपके घर में नकारात्मक और आए दिन कलह होता है तो जल में तुलसी की मंजरी को मिलाकर छिड़काव करें। इससे न सिर्फ़ नकारात्मक ऊर्जा होगी, बल्कि घर में सुख समृद्धि भी आएगी। तीसरा है, यदि किसी व्यक्ति की शादी में लगातार अड़चन आ रही है या शादी के योग नहीं बन रहे हैं तो उसे दूध में तुलसी की मंजरी डालकर शिवलिंग पर चढ़ाना चाहिए। इस उपाय से शादी के योग बनते हैं। चौथा है, शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित माना जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी की तुलसी की मंजरी के साथ विधि विधान से पूजा करना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर अपनी कृपा जातक पर बरसाती है। साथ ही इससे धन लाभ होता है। तुलसी के पांचवा है, तुलसी के पत्तों के साथ साथ इसकी मंजरी भी विशेष फलदायी होती है। मंजरी के उपाय से भी माँ लक्ष्मी की कृपा पाई जा सकती है। भोलेनाथ को तुलसी अर्पित करना वर्जित माना जाता है, लेकिन इसकी मंजरी चढ़ाने से आर्थिक संकट दूर होता है। भगवान शिव को तुलसी की मंजरी चढ़ाने से धन लाभ होता है। छठा है, पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु को तुलसी बेहद प्रिय है। मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु को मंजरी अर्पित करने से मोक्ष मिलता है और व्यक्ति को जन्म जन्मांतर के पापों से मुक्ति मिल जाती है। सातवां है, खर्चों से परेशान रहते हैं तो गंगा जल में तुलसी की मंजरी मिलाकर उस जल को पूरे घर में छिड़कें। ध्यान रखें मंजरी के दाने गलती से भी पैरों के नीचे ना आए। इस उपाय से घर की नकारात्मकता दूर होती है और धन की हानि रुक जाती है। आठवां है, घर की उत्तर पूर्व दिशा, जिसे ईशान कोण भी कहा जाता है, उसे वास्तुशास्त्र में बहुत ही शुभ माना गया है। इस दिशा में देवी देवताओं का वास माना गया है। ऐसे में यदि आप घर को की इस दिशा में एक गमले में तुलसी को की मंजरी रखते हैं तो इससे धन आगमन के द्वार खुल जाते हैं। नवा है, कई लोग बालकनी में बहुत से पेड़ पौधे रखते हैं। ऐसे में यदि आप पेड़ पौधे रखने की सही दिशा का ख्याल रखते हैं तो इससे आपको विशेष लाभ होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार बालकनी में पेड़ पौधों, खासकर मंजरी वाली तुलसी को उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए। इससे व्यक्ति को आर्थिक समस्याओं से छुटकारा मिलता है। दसवां है, पूजा घर को सबसे पवित्र स्थान माना जाता है। इस स्थान पर तुलसी की मंजरी रखने से घर में समृद्धि बनी रहती है। ये स्थान सकारात्मकता ऊर्जा से भरपूर माना जाता है। तुलसी की मंजरी घर में सकारात्मकता ऊर्जा के प्रभाव को बनाए रखने में मदद करती है। ग्यारहवां है, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की उत्तर पूर्व दिशा धन को आकर्षित करने के लिए शुभ मानी जाती है। यह कोना देवता कुबेर से जुड़ा है। इस दिशा में एक बर्तन में तुलसी मंजरी रखने से धन का आगमन शुरू हो जाएगा। बारहवां है, तुलसी में मंजरी आने को अनदेखा करना गलत होता है। ऐसा करने से आप आर्थिक संकट में पड़ सकते हैं। घर में नकारात्मकता ऊर्जा बढ़ सकती है। हालाँकि तुलसी की मंजरी घर से नकारात्मक ऊर्जा मिटाने में लाभकारी है। ऐसे में किसी भी शुभ दिन पर गंगा जल में मंजरी का मिलाकर रख लें और हफ़्ते में दो दिन इसे घर में छिड़काव लें। ऐसा करने से आपके घर में निगेटिव एनर्जी दूर हो जाएगी। तेरहवा है, गुरुवार का दिन भगवान विष्णु को समर्पित है, होता है और उनको तुलसी सबसे प्रिय है। हर गुरुवार को श्री हरि के चरणों में तुलसी की मंजरी अर्पित करें। ऐसा करने से आपके आर्थिक कष्ट दूर होते हैं और आपके धन में बरकत होती है। आपका रुका पैसा वापस मिलने लगता है और आपके आय में वृद्धि होती है। चौदहवां है, तुलसी की मंजरी को स्नान के पानी में डालकर नहाएँ। ऐसा करने से वास्तु दोष दूर होता है और ग्रह दोष से भी मुक्ति मिलती है। पंद्रहवां है, तुलसी के पत्तों को जलाने के लिए शास्त्रों में माना, मना किया गया है, लेकिन मंजरी को जला सकते हैं। इससे घर में शुभता का आगमन होता है। सोलहवां है, तुलसी की मंजरी को रोज़ाना संध्या के समय घी के दीपक में डालकर जलाएँ। ऐसा करने से घर की सारी नकारात्मकता दूर हो जाएगी। प्रिय दोस्तों, आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। राधे राधे।